जो लोग बनाते हैं ये कौन सा नशा करते हैं? मुझे आज तक ये मैं वो ढूंढ रहा हूं कि वो नशा कौन कैसा करते हैं और कौन करवाता है। अफगानिस्तान की रैंकिंग 152, जहां पे तालिबान बैठा है।
इंडिया की education हो या इंडिया को वो कहते हैं ना भाग लग गए, भाग लग गए तो आज इंडिया की हर चीज सोने की हो गई, उनका कोयला भी सोने का हो गया। मगर कुछ बरस पहले की बात है, इन्हीं गांव के देहात के इलाके थे जिनके आज आप कह रहे हैं कि हर जगह स्कूल मिल जाएगा, वहां पे शौचालय के नारे लगाए जाते थे, शौचालय तक मुहैया नहीं था। तो ऐसा क्या हुआ कि कुछ ही सालों में शौचालय से स्कूल तक का सफर भी तय हो गया?
सर्टिफिकेट्स। आप अपनी प्रेस को देखिए जरा पहले, आपकी प्रेस किस लेवल पे करप्ट है और आपकी प्रेस किस लेवल पे गेम खेलती है, किस लेवल पे आपकी प्रेस गवर्नमेंट के इशारों पे नाचती है। मैं आपको अटैक किया क्योंकि आपके कंट्री में अटैक हो गया, एविडेंस आपके हाथ में था नहीं था, we don't know, लेकिन थ्रेट परसेप्शन आप दूसरे कंट्री को एनेक्स कर सकते हैं।
सर, आप
क्या रशिया के पास वो राइट नहीं है? क्या आप थ्रेट परसेप्शन पे वो किसी भी अटैक कर ले? रशिया आपने डिमोनाइज कर रखा है। तो ये
अमेरिकन ने खुद सेलेक्ट किया है एक इंडियन ओरिजिनेटेड बंदे को as a CEO of World Bank, जो कि हिस्ट्री में शायद पहली दफा होने जा रहा है। क्या कहेंगे आप इस पे? अभी तो आप अमेरिकन्स को वो कर रहे थे कि अमेरिकन्स ऐसे करते हैं वैसे करते हैं, वो अच्छा नहीं करते, लेकिन ये डिसीजन भी तो अमेरिकन्स का है।
हमारे यहाँ सबसे ज्यादा फ्रीडम है। कितनी फ्रीडम है आपके कंट्री में हमें अच्छी तरह से पता है, हमें बताने की जरूरत नहीं है। आपके यहाँ जर्नलिस्ट को किस तरीके से टॉर्चर किया जाता है सब पता है। और इंडिया में फ्रीडम नहीं है। क्या आरफा खान हम यही नहीं बैठे? क्या राणा अयूब यही नहीं बैठे?
ठीक है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात हो तो अमेरिका की तरफ से जो है ये आया है और वो झूठ हो सकता है। अटैक की बात हो तो पाकिस्तान ने करवाया है, करप्शन की बात हो हर मुल्क में होती है, हर चीज में। अब इंडियंस ठीक है, एक पॉजिटिव साइड हो गई, बहुत पॉजिटिव, चलो 80% भी पॉजिटिव हो गया, 20% भी इंडियंस एडमिट करने को तैयार नहीं है कि वहां गलत। इंडिया 11 ग्रेड्स नीचे स्लाइड किया है। और अगर बात की जाए पाकिस्तान की, श्रीलंका की और अफगानिस्तान की, तो इनसे भी नीचे स्टैंड कर रहा है। मुझे बताएं, क्या वो जो सारी चीजें हम सुनते और देखते आ रहे हैं अबाउट इंडिया वो गलत है? इंडिया में फ्रीडम इंडेक्स को लेके अगर हम उसको देखते हुए इंडिया के सिनेरियोज को देखें तो क्या कहेंगे आप इसके ऊपर, क्या रीजन है?
ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो लोग बनाते हैं ये कौन सा नशा करते हैं? मुझे आज तक ये मैं वो ढूंढ रहा हूं कि वो नशा कौन कैसा करते हैं और कौन करवाता है। अफगानिस्तान की रैंकिंग 152, जहां पे तालिबान बैठा है। पाकिस्तान की रैंकिंग 150, श्रीलंका की चलो ठीक है मैं मान लेता हूँ श्रीलंका में फ्री प्रेस हो सकती है। इंडिया की रैंकिंग 160।
अफगानिस्तान से भी खराब है इंडिया की पोजीशन, जहां तालिबान ने सीधे गोली मार देता है, कोई कोर्ट वोर्ट नहीं चलती। ये जो वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स है, ये बनाता कौन? ये यूरोपियंस बनाते हैं और अमेरिकन बनाते हैं, व्हाइट मैन सुप्रीमेसी, और ये बताने की कोशिश करते हैं कि हम सबसे ज्यादा फ्री हैं। चाहे जूलियन असांज को इन्हीं कंट्री में कितना बुरी तरह से टॉर्चर किया गया कि इनको रहने, जूलियन असांज आज तक धक्के खा रहा है बेचारा। उसने क्या किया था? उसने तो कुछ नहीं किया था, उसने तो सिर्फ अमेरिकन केबल्स बताए थे, ठीक है। वो बीबीसी जो डॉक्यूमेंट्री बना रहा है उस पर केस भी हो गया हमारे दिल्ली हाई कोर्ट में। एक डॉक्यूमेंट्री बना रहा है नरेंद्र मोदी पे। मैंने तो आज तक जलियांवाला बाग पे कोई डॉक्यूमेंट्री नहीं देखी, मैंने आज तक नहीं देखा। गल्फ वॉर पे एक डॉक्यूमेंट्री बनी थी भाई साहब, जो बीबीसी ने बनाई थी, डॉक्यूमेंट्री सही थी, डॉक्यूमेंट्री सही थी, उसमें बोला गया था कि ये फैब्रिकेटेड एविडेंस पे गल्फ वॉर हुई है। उसके बाद हुआ क्या, हटन्स कमीशन आया, डॉक्टर केली की डेथ हुई उस केस में, हटन्स कमीशन आया, हटन्स कमीशन ने उस बीबीसी को पनिशमेंट करके 4 में तोड़ दिया। उस पर कोई माफी नहीं आई कि बीबीसी की रिपोर्ट सही थी। ये जो सिचुएशन है पूरी की पूरी, ये सिचुएशन क्या है? ये लोग अपने आप को ये बताने की कोशिश करते हैं कि हम सबसे ज्यादा, हमारे यहाँ सबसे ज्यादा फ्रीडम है। कितनी फ्रीडम है आपके कंट्री में हमें अच्छी तरह से पता है, हमें बताने की जरूरत नहीं है। आपके यहाँ जर्नलिस्ट को किस तरीके से टॉर्चर किया जाता है सब पता है। और इंडिया में फ्रीडम नहीं है क्या? आरफा खान हम यही नहीं बैठे क्या? ये क्या राणा अयूब यही नहीं बैठे क्या? दूसरे लोग रवीश कुमार यही नहीं बैठे? इसी कंट्री में बैठे ना। आप अजीत अंजुम को देख सकते हैं, सब के अपने अपने चैनल्स में जब बैठे थे तो भी वो मोदी के खिलाफ बोल रहे थे, आज यूट्यूब बना रखा है तो भी मोदी के खिलाफ बोल रहे हैं, वायरल बोल रहा है, क्विंट बोल रहा है।
सर तो
या
क्या आप फॉरेन फ्रीडम इंडेक्स की इस रिपोर्ट से डिनाई कर रहे हैं और ये कहना चाह रहे हैं कि ये हिंदुस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा है ये न्यूज़?
नहीं नहीं नहीं, it is not a propaganda against India. मैं ये बात तो नहीं बोल रहा कि वो इंडिया के खिलाफ प्रोपेगेंडा है, मैं ये बोल रहा हूं कि ये कौन सा नशा करने के बाद ये बनाते हैं ये लोग। मैं ये जानना चाहता हूँ कौन सा सुल्फा लगाते हैं, सफेद रंग का है, काले रंग का है, वो लिक्विड है या क्या है, कौन सा नशा है। ये लोग ये क्यों दिखाना चाहते हैं कि हम सबसे ज्यादा काबिल हैं और बाकी rest of the world is third world. इन लोगों को ये दिखाने, जापान की प्रेस बहुत फ्री है इनके लिए, है ना, इनके लिए अमेरिका की प्रेस बहुत फ्री है। चाइना नीचे होगा, नो डाउट अबाउट it, है ना, चाइना तो होना भी चाहिए, डिक्टेटरशिप है। इंडिया कौन सी डिक्टेटरशिप है भाई? आप जो इंडिया की प्रेस को फ्रीडम, कोई आपके पास कहीं पे कोई एविडेंस होगा क्या प्राइम मिनिस्टर मोदी को इस कंट्री में कंडेम नहीं किया जाता? तो फ्री कैसे नहीं है हमारी प्रेस? कोई बताएगा ये बात? ये वर्ल्ड फ्रीडम, अच्छा फ्री, इनकी प्रेस कितनी फ्री है पता है? इनकी प्रेस कभी कितनी बुराई करती है, इनकी प्रेस बताती है कि इनके कंट्री में हो क्या रहा है। इनकी प्रेस बताती है कितनी यूरोपियन, रुवांडा में जेनोसाइड हुआ, इनकी प्रेस ने क्या छापा था मुझे पता है।
इनकी प्रेस ने क्वेश्चंस पूछे थे क्या यूएन से कि ये जेनोसाइड हो रहा है? नहीं। जेनोसाइड, वो Rwanda genocide was 100 times faster than Hitler's genocide. किसी ने आज तक बोला नहीं, और कितनी आवाजें उठी उस पर, कोई आवाज नहीं उठी। इनकी अपने न्यूयॉर्क में बैठे हुए वो जर्नलिस्ट जो कि शायद अमेरिका के की जो रूलिंग एलिट है उसमें कहीं ना कहीं घुसने की कोशिश करते रहते हैं, वो तो क्वेश्चंस पूछते नहीं ना। इनकी जो गवर्नमेंट है वो कहीं पे भी, इराक वॉर हुई तो इराक वॉर पे कितने कंट्री से कि कितनी इनकी प्रेस ने उसके खिलाफ बोला, मुझे तो नहीं दिखा बहुत ज्यादा ना। अगर बहुत ज्यादा माहौल बनाया होता इनकी प्रेस ने तो इराक वॉर होती ही नहीं, और प्योर फेक एविडेंस पे इराक वॉर हुई थी। ये हमें बताएंगे कि प्रेस फ्रीडम क्या होती है। हमारे फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर साहब पहले ही बोल चुके हैं कि यूरोप की प्रॉब्लम पूरी दुनिया की प्रॉब्लम होती है, ऐसा यूरोप मानता है, और ये भी मानता है कि पूरी दुनिया की प्रॉब्लम यूरोप की प्रॉब्लम नहीं होती। हम इस एजम्पशन से बाहर काम करते हैं, हम इस एजम्पशन को सपोर्ट नहीं करते। ये जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है, यही लोग वाइट्स यानी कि यूरोपियन और अमेरिकन बनाते हैं। हमें दोनों एक बार हम बताते हैं आपकी प्रेस कितनी फ्री है, हम बताते हैं ना, we have enough of evidence for that. Ukraine war की रियलिटी कोई बताना चाहेगा? जानना चाहते हैं हम यूक्रेन वॉर की रियलिटी? रशिया के पास भी एक वो है, आप थ्रेट परसेप्शन पे किसी भी कंट्री पे अटैक कर सकते हैं। आपने इराक पे अटैक किया थ्रेट परसेप्शन पे, आपने अफगानिस्तान पे अटैक किया क्योंकि आपके कंट्री में अटैक हो गया, एविडेंस आपके हाथ में था नहीं था, we don't know, लेकिन थ्रेट परसेप्शन आप दूसरे कंट्री को एनेक्स कर सकते हैं। क्या रशिया के पास वो राइट नहीं है? क्या आप थ्रेट परसेप्शन पे वो किसी भी अटैक कर ले? रशिया आपने डिमोनाइज कर रखा है। तो ये जो सुप्रीमेसी है इन सबकी, मैं इस सुप्रीमेसी को मानता ही नहीं हूँ। ये जो बोलते हैं, इनके इंडेक्सेस जो आते हैं, हैप्पीनेस इंडेक्स निकालते हैं, सबसे ज्यादा खुश तुम ही हो। अभी मैं देख रहा था कनाडा में आदमी खाना नहीं खरीद पा रहा। कनाडा में हालत ये है, कनाडा की कैनेडियंस, जो इंडियंस कनाडा गए थे वो वापस आना चाह रहे हैं और कुछ वापस आ गए हैं क्योंकि कनाडा में इतनी बुरी हालत हो गई है। जो एक कमरा पहले $300 का मिल रहा था, आज $500 का मिल रहा है। वहां पे ग्रोसरी इतनी महंगी हो गई है, खाने पीने का सामान इतना महंगा हो गया है कि लोगों के लिए चलाना मुश्किल हो रहा है। खाना, मकान खरीदना तो बहुत बहुत दूर की बात। और ये सिचुएशन अकेले कनाडा में नहीं है, ज्यादातर यूरोप में। तो ये सोचने वाली बात है कि भाई आप हमें दे रहे हो, आप हमें सर्टिफिकेट्स बांटते हो, ये you do not have the right to give these certificates. आप अपने प्रेस को देखिए जरा पहले, आपकी प्रेस किस लेवल पे करप्ट है और आपकी प्रेस किस लेवल पे गेम खेलती है, किस लेवल पे आपकी प्रेस गवर्नमेंट के इशारों पे नाचती है। मैं आपको 20 एग्जाम्पल्स बता सकता हूं इनकी आपकी, मींस इन वाइट्स की प्रेस, यानी कि यूरोपियन प्रेस और अमेरिकन प्रेस, ये सारे के सारे इस समय यूक्रेन वॉर पे कोई बता रहा है, कोई American press, New York times या ये सारे के सारे बता रहे हैं कि क्या हो रहा है, किसमें किस तरीके से रशिया के खिलाफ नेटो काम कर रहा था?
सर आप
नहीं बता रहे। फैक्ट रिमेन्स कि रशिया का भी एक वर्जन है जो वर्जन बताया जाना चाहिए। ये पूरी की पूरी प्रेस, यही यूरोपियन प्रेस चीख रही थी। हमारे फॉरेन मिनिस्टर से इन्होंने क्वेश्चन पूछा कि इंडिया तेल खरीद रहा है यूरोप से, सॉरी रशिया से, तो इंडिया रशिया को फंडिंग कर, रशिया की वॉर जो है उसको फंडिंग कर रहा है। इसी यूरोपियन प्रेस ने पूछा, हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर से पूछा, आज India is the largest supplier of refined petroleum to Europe, आप कौन फंडिंग कर रहे हैं भाई? रशिया से तेल आप कौन खरीद रहा है? इंडिया के पास अपने पास तो इंडिजिनस प्रोडक्शन नहीं है, रशिया से ही खरीदता है, उसे रिफाइन करके यूरोप को भेज रहा है। ये 3 महीने पहले स्टैंडर्ड्स अलग थे, अब अलग हो गए इनके। यूरोप सबसे ज्यादा, इससे पहले सऊदी अरेबिया सबसे ज्यादा तेल बेचता था यूरोप को रिफाइंड, और आज इंडिया बेच रहा है। इंडिया भी तो रशिया से लेके बेच रहा है, तो सच तो यही है ना। इनका जापान खरीद रहा है रशिया से, हमारे ऊपर उंगली उठाने सबसे पहले आ जाते हैं, लेकिन इनके अपने अंदर क्या हो रहा है? क्या रशियन गैस जो यूरोप खरीद रहा है उससे फंडिंग नहीं हो रही? क्या यूरोप के न्यूज़पेपर्स और यूरोप के न्यूज चैनल्स, क्या उन्होंने उस तरीके से इसको बोला है? क्या डॉक्यूमेंट्रीज बनी है कि yes we are killing people in Ukraine? No, they have not done it. और यूक्रेन में हो क्या रहा है? एक तरफ से रशियन गैस खरीद रहे हैं, रशिया को डॉलर्स दे रहे हैं, ठीक है, स्विफ्ट से निकालने के बाद इंडिया से तेल खरीद रहे हैं, डॉलर्स रशिया को जा रहे हैं, और यूक्रेन को हथियार यही लोग दे रहे हैं, यही लोग दे रहे हैं यूक्रेन को हथियार। दोनों तरफ से यही लोग कर रहे हैं और बीच में लोगों को मरवा रहे हैं। क्या इस पे डॉक्यूमेंट्री बनी है कभी? क्या बीबीसी ने कभी बोला है? क्या न्यूयॉर्क टाइम्स ने कभी बोला है कि हम ही यूरोपियंस को मरवा रहे हैं?
नहीं, टोटली डिप्लोमेटिक। ये बिल्कुल वैसा ही सीन है जैसे पाकिस्तान हिंदुस्तान से बहुत सी चीजें मंगवाता है मगर डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट हो जाती हैं, ऐसा ही सिनेरियो। खैर ये डिप्लोमेटिक चीजें ये तो हमेशा से हमारे पॉलिटिक्स का पार्ट रही हैं, लेकिन अभी जो हम बात कर रहे थे प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की, उसकी स्टेटमेंट से आपने डिनाई किया कि ये रियलिटी नहीं है, ऐसा नहीं है, इंडिया के अंदर फ्रीडम है, वो लोग अपने मुताबिक इंडेक्स बनाते हैं। इसमें आपने जिक्र किया अमेरिकन का, तो सर दूसरा सवाल मेरा ये है कि अमेरिकन की आपने बात की तो हमेशा से वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से अमेरिकन हुकूमत करते आए हैं वर्ल्ड बैंक के ऊपर, but now if we see तो करंटली हमारे पास एक अपडेट थी कि अजय बंगा वो आने वाले दिनों में 2 जून को सीईओ बनने जा रहे हैं वर्ल्ड बैंक के।
इससे पहले हमारे पास सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ वहां से आए, और भी बहुत सारे शनाल ब्रांड के सीईओ इंडिया से आई, न जाने कितने ऐसे बड़े ओहदे हैं जिन पे इंडियंस एज अ सीईओ फाइज हैं। और अगर बात की जाए प्राइम मिनिस्टर की और प्रेसिडेंट्स की, मिनिस्टर लेवल के लोगों की, तो उसमें भी इंडियंस पीछे नहीं रहे। मगर अमेरिकन्स ने खुद सेलेक्ट किया है एक इंडियन ओरिजिनेटेड बंदे को as a CEO of World Bank, जो कि हिस्ट्री में शायद पहली दफा होने जा रहा है। क्या कहेंगे आप इस पे? अभी तो आप अमेरिकन्स को वो कर रहे थे कि अमेरिकन्स ऐसे करते हैं, वैसे करते हैं, वो अच्छा नहीं करते, लेकिन ये डिसीजन भी तो अमेरिकन्स का है।
देखिए, अजय बग्गा यहाँ से बड़े ही हाईली क्वालिफाइड आदमी हैं। इससे पहले उन्होंने वहां पे बड़ी सारी पोस्ट संभाली हैं और वो अपनी काबिलियत पे वहां पहुंचे हैं। उसके साथ साथ अगर बात करें तो सुंदर पिचाई भी अपनी काबिलियत से पहुंचे हैं, सत्या नडेला अपनी काबिलियत से पहुंचे हैं, Twitter के चीफ अब नहीं रहे, वो भी काबिलियत से पहुंचे थे। इस यूट्यूब के चीफ भी इंडियन। ये सारे के सारा हमारा डायस्पोरा जो है वो यहाँ से पढ़ के गया था और वहां पे काम कर रहा था। 3 यूरोपियन कंट्रीज के प्राइम मिनिस्टर्स इंडियन ओरिजिन के हैं, एक ब्रिटेन के ऋषि सोनक, एक आयरलैंड के लियो वराडकर और एक पोर्चुगल के, ठीक है। ये 3 कंट्रीज के जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं वो इंडियन ओरिजिन के हैं।
Indian origin.
साथ में और भी कई कंट्रीज की अगर बात करें तो डायरेक्टली इंडियन डिसेंडेंट्स हैं और वो वही नाम लेते हैं। मॉरिशस की बात करें या सूरीनाम की बात करें, वो इंडियंस हैं, डायरेक्ट इंडियंस हैं और वो उनकी इंडियन एंसेस्ट्री पे they are proud of it. यहाँ तक के हम लोग अगर बात करें तो इंडियंस कई जगह फैले हैं, कई जगह हैं, और इंडियंस हमेशा से एक चीज पे फोकस करते रहे हैं कि हम लोग क्वालिटी education लें तो हम लोग कहीं पे अचीवमेंट ले पाएंगे। और ये उसी क्वालिटी अचीवमेंट का कमाल है जो कि हम लोगों ने पिछले 50 साल में जनरेट की है, उसी क्वालिटी अचीवमेंट का कमाल है जो कि हमारे जो लोग हैं वो आज उस लेवल पे पहुंचे हैं। हम लोगों ने IITs में डाला है इंफ्रास्ट्रक्चर पैसा, हमने IIMs में डाला है, Indian Institute of Technologies, Indian Institute of Management, हम लोगों ने मेडिकल कॉलेजेस में डाला है, हम लोगों ने साथ में ये स्पेस टेक्नोलॉजी पे काम किया है, अब हम लोग एविएशन टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं। तो इस टेक्नोलॉजी पे अभी हम लोगों का सबसे बड़ा फोकस आ रहा है सेमीकंडक्टर्स पे, तो हम लोग उस पे भी काम कर रहे हैं। तो हमारी IITs, हमारी जो ये इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, इमेजिन कीजिए कि जिस एरिया में मैं रहता हूँ, Delhi and NCR, NCR means national capital region, तो दिल्ली के आसपास के जितने जिले हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो भी उसमें आ जाते हैं। जितने इंजीनियरिंग कॉलेजेस दिल्ली और NCR में हैं उतने पूरे पाकिस्तान में नहीं हैं। हमारे जितने स्टार्टअप्स सिर्फ कश्मीर में, इंडियन साइड ऑफ कश्मीर में हैं, उतने पूरे पाकिस्तान में नहीं। तो अगर आप डेवलपमेंट की ओर देखेंगे तो you will develop, और अगर आप सिर्फ मदरसे बनाएंगे तो आपके साथ प्रॉब्लम आएगी, you going to face problem. ये प्रॉब्लम्स क्यों आ रही हैं पाकिस्तान के साथ भी और दूसरे कंट्रीज के साथ, कुछ दूसरे कंट्रीज के साथ? क्योंकि हम लोगों ने अपनी मैन पावर पे बहुत इन्वेस्टमेंट किया, हम लोगों ने मैन पावर को पढ़ाया और हमारे यहाँ इस पे फोकस किया गया कि हर स्टेट में मेडिकल कॉलेजेस हों, हर स्टेट में इंजीनियरिंग कॉलेजेस हों। साथ में हम लोगों ने latest technology, in fact Rajiv Gandhi former prime minister, उनका सपना था कि हम 21st century में आए और हम आए हैं 21st century में, और 21st century में we came with a bang. We came with a bang means हम लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एक अच्छे लेवल पे हैं और हम लोगों का सॉफ्टवेयर इस समय इंडिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट, ना हम गेहूं, पहले किसी जमाने में हम सुनते थे गेहूं और चावल एक्सपोर्ट है और गन्ना हमारा एक्सपोर्ट है, शुगर, आज इंडिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट सॉफ्टवेयर है और इंडिया की largest exporter Tata consultancy services है। तो ये चीज जो हुई, ये हुई किसकी वजह से? वो जो सपना राजीव गांधी ने देखा था, राहुल गांधी के फादर ने, वो कंप्यूटर्स लाए थे, वो तो 21st century नहीं देख पाए, 1991 में उनको असैसिनेट कर दिया गया, लेकिन वो हम देख रहे हैं आज। और ये this thing was continued by Atal Bihari Vajpayee and Manmohan Singh and Prime Minister Modi, और उस चीज को आज हम देख रहे हैं कि इंडिया एक super power, economic super power के सामने की तरह सामने आ गया।
और जी, इस सारी चीज़ को जो है पूरी दुनिया सराह भी रही है, अप्रिशिएट भी कर रही है और शायद यही वजह है कि लोग इंडिया को गिराएं, ऊपर उठाएं, दुश्मनी निभाएं, नहीं निभाएं, दोस्ती करें, नहीं करें, मगर अपने मफाद के लिए उनको इंडिया का टैलेंट उठाना पड़ता ही पड़ता है। जैसे अभी अमेरिकन को आप देख लें, अमेरिका भी इस चीज़ को अप्रिशिएट करने पे मजबूर हो गया है कि इंडिया के अंदर से टैलेंट निकल रहा है और हमें उस टैलेंट की कदर करनी है। लेकिन यहाँ पे आपने एक बात कही कि पाकिस्तान जो है मदरसे बनाने पे फोकस कर रहा है, तो मेरी ऑडियंस भी अक्सर इस तरह के मुझे कमेंट्स करती है, तो मैं आपको बताती चलूँ कि पाकिस्तान के जो करंट सिनेरियोज चल रहे हैं डेवलपमेंट को लेके, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके, तो शायद लोगों को ये लगता है या बाहर फॉरेन कंट्रीज को ये लगता है कि पाकिस्तान अपनी इन्वेस्टमेंट मदरसों पे कर रहा है कंपैरेटिवली बाकी जो इंस्टीट्यूट्स हैं, लेकिन मसला ये है कि कहीं भी नहीं कर रहा, ना सिर्फ इंस्टीट्यूट्स पे बल्कि मदरसों पे भी नहीं हो रहा। मदरसे भी यहाँ वही चल रहे हैं जो बरसों से चलते आ रहे हैं, या अगर कोई छोटे मोटे बनते भी हैं तो वो लोग बनाते हैं जो सवाब के लिए बना देते हैं या फिर सदके के नाम पे पैसे निकाल रहे होते हैं या किसी भी पर्पस के लिए जो लोग पैसे निकालते हैं अल्लाह के नाम पे, वो उनके मदरसे मस्जिदों में चले जाते हैं। ऐसा नहीं है कि हुकूमत हमारी जो है स्पेसिफिकली अमाउंट निकाल के और उसके मदरसे तामीर करा के लोगों को फैसिलिटेट करती है, ऐसा कुछ नहीं होता। तो इस चीज़ को देखते हुए कहाँ क्या सजेशन होगा आपका पाकिस्तान के लिए फॉर फ्यूचर?
I tell देखो, गवर्नमेंट तो किसी भी कंट्री की मदरसे नहीं बनाती, मैं मानता हूँ।
क्यों?
हमारी गवर्नमेंट क्या करती है? हमारी गवर्नमेंट ने गांव गांव में, इंडिया के बहुत कम ऐसे गांव बचे होंगे जिसमें स्कूल ना हो, primary school, KG to 5th primary school में ही बच्चा चला जाएगा, गवर्नमेंट टीचर्स रिक्रूट करेगी और जितने भी बच्चे हैं उनको मिड डे मील्स उसमें दी जाएगी। मतलब बच्चा जो आ रहा है उसको खाना वहीं मिलेगा, स्कूल में ही मिलेगा, राइट। उसके लिए फंड है और हम लोग उसको वो पैसा निकालते हैं, वो पैसा दिया जाता है, वो गांव गांव तक पहुंचता है, राइट। साथ में जिसने इसके बाद भी education की आपको हमने दे दिया, गवर्नमेंट ने दे दिया, उसके बाद भी किसी ने अपने बच्चे को मदरसे में या गुरुकुल में भेजना है तो भेज दो। जैसे इस्लाम में मदरसा है वैसे हिंदुइज्म में गुरुकुल है, तो आपको उसके बाद भी भेजना है आप भेज दीजिए, हमें प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट ने आपको फैसिलिटी दे दी। तो ज्यादातर यहाँ पर इंडिया में ज्यादातर पेरेंट्स अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में भेज देते हैं। गाँव में, शहरों में तो क्या फैसिलिटीज हैं, रोड सब कुछ है शहरों में, मैं गाँव की बात कर रहा हूँ, और वो भी गाँव एक रिमोट गाँव में भी होगा ये। अब आप किसी रिलेज से बाहर निकल रहे हैं, बच्चा आपका फिफ्थ से ऊपर जा रहा है, फिफ्थ 6 to 8, तो ये भी दो तीन स्कूल, दो तीन गांव में छोड़ के एक स्कूल निकल आएगा, या हो सकता है कि हर गांव में भी एक निकल आए, ठीक है, वहां पे बच्चे चले जाते हैं। अब 9th 10th 11th 12th, इसके लिए आपको 3-4 गांव में से एक में जरूर स्कूल मिलेगा। 3 गांव में नहीं या 2 गांव में बच्चे को, बच्चा 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर जाएगा, उससे उतने में स्कूल मिल जाना चाहिए। जब ये फैसिलिटीज बनेंगी तो कोई पेरेंट्स अपने बच्चों को मदरसे भेजेंगे ही नहीं। NWFP यानी कि खैबर पख्तूनख्वा, वहां पे ऐसी फैसिलिटीज नहीं बनी है पिछले 30 साल में, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर में लैग कर रहा है। गवर्नमेंट को, पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसको इग्नोर भी कर रही थी क्योंकि अफगानिस्तान में दे वर फाइटिंग और यहां से बहुत सारे लड़ाके जा रहे थे। अब इस चीज पे ध्यान देने की बहुत जरूरत है और वो अब भी नहीं किया गया है मेरे हिसाब से। ऐसा है क्योंकि मैं उस एरिया में गया नहीं हूँ इसलिए, लेकिन मुझे इतना भी पता है, अखबारों, आप ही के अखबार पढ़ता हूँ पाकिस्तान के, तो वहां पे जो पोलियो की दवाई देने आते हैं जो डॉक्टर्स, उनको भी गोली मार दी जाती है। तो वहां पे बच्चों को education देने जो टीचर्स जा रहे होंगे उनकी क्या हालत रही होगी। इंडिया में जो एरिया है नक्सल एरिया, जिसमें नक्सलाइट बहुत एक्टिव है, दंतेवाड़ा हुआ या गढ़चिरौली हुआ या कोई और, गढ़चिरौली तो फिर भी बहुत बेटर लोकेशन है, बस्तर हुआ, दंतेवाड़ा हुआ, वहां पर भी education सिस्टम अपना काम कर रहा है और बहुत बखूबी कर रहा है। अब नक्सलाइट्स हमारे बहुत सिमट गए हैं, बहुत कम एरिया में रह गए हैं, और मतलब it's a matter of time before they vanish, बड़ी जल्दी खत्म हो जाना चाहिए।
सर, मुझे एक बात बताएं, आपकी बात काट रही हूँ। आज जिस इंडिया की education की आप इतनी तारीफ कर रहे हैं, ना सिर्फ आप बल्कि हर हिंदुस्तानी आज इंडिया की education हो या इंडिया को वो कहते हैं ना भाग लग गए, भाग लग गए, तो आज इंडिया की हर चीज सोने की हो गई, उनका कोयला भी सोने का हो गया। मगर कुछ बरस पहले की बात है, इन्हीं गांव के देहात के इलाके थे जिनके आज आप कह रहे हैं कि हर जगह स्कूल मिल जाएगा, वहां पे शौचालय के नारे लगाए जाते थे, शौचालय तक मुहैया नहीं था। तो ऐसा क्या हुआ कि कुछ ही सालों में शौचालय से स्कूल तक का सफर भी तय हो गया?
राइट मैडम, ऐसा ही है, हर चीज सोने की अपने आप नहीं हुई है, ये हमने मेहनत की है, ये हमारी मेहनत थी जो हमने अपने आप बनाया। यस, टॉयलेट्स नहीं थे, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसको स्पेसिफिकली काम करवाया इस पे। क्यों नहीं थे, इसके रीजंस हैं, क्योंकि हमारी प्रायोरिटी ये थी कि टॉयलेट्स ट्रेडिशनली सब खेतों में जाते थे, तो इंडिया की लोगों की प्रायोरिटी ये रही कि खेतों में जाने दो, लेकिन हर बच्चे को पढ़ाना है। हमने स्कूल पहले बना दिया और बाद में टॉयलेट्स बने, no doubt about it. Drinking water हम लोगों का पीछे पीछे आता रहा, लेकिन स्कूल्स हर गांव में से पहले बने। ये इंदिरा गांधी के टाइम से काम हो रहा था हर गांव में स्कूल बनाने का, जिस पर अब जाके काम शुरू हुआ है। And if you look at it, Delhi का, मैं किसी एक पार्टी की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, दिल्ली में Kejriwal is the chief minister, आप जाकर के गवर्नमेंट स्कूल देख लीजिए, भूल जाएंगे आप किसी भी अच्छे से अच्छे स्कूल को। न्यूयॉर्क के स्कूल्स भी उसके पैरिटी पे नहीं है। स्विमिंग पूल्स बने हुए हैं, स्विमिंग पूल, और वो भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का स्विमिंग पूल बना हुआ है।
Nice,
look at it, आप ड्रेस देख लो बच्चों की, क्या ड्रेस मिलती है। मैं नहीं बोल रहा हूँ, नेट पे सर्च मारो, मिलेगी आपको। और ये गवर्नमेंट का एड मत देखना, नॉर्मल लोगों ने जो फोटो डाली वो देख लेना आप। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के स्विमिंग पूल्स हैं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की लाइब्रेरीज बनाई जा रही हैं। सो they not, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि हर गांव में ये फैसिलिटी है, लेकिन दिल्ली में आई है। हम लोगों की प्रायोरिटी ही education थी पहले दिन से, और उसी की वजह से आज हम उस लेवल पे आए हैं कि बग्गा जी और सत्या नडेला ये सारे के सारे लोग हैं, और इनमें से बहुत सारे लोग गवर्नमेंट स्कूल्स के पढ़े हुए। तो ये भी सोचना, हमारे पास इस समय जो आईएएस ऑफिसर्स आ रहे हैं, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स के 50% के आसपास गवर्नमेंट स्कूल के पढ़े हुए हैं। ये हमारी उस डेमोक्रेसी की कमाल है जिसमें हम लोगों ने अपनी education पे ध्यान दिया। और छोटे छोटे शहरों से आ रहे हैं, ऐसा नहीं है दिल्ली से, बॉम्बे से, कलकत्ता से, दिल्ली मुंबई कलकत्ता से आ रहे हैं। No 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 no, they coming from small small cities, और वो टॉप इंडिया का टॉप एग्जाम पास कर रहे हैं। तो ये देखने वाली बात है कि they have been doing work hard, and हम लोगों ने ये सारा का सारा अपने आप नहीं बना है, इसके पीछे बहुत मेहनत है। इंसेसेंटली गवर्नमेंट काम कर रही थी, पिछले 30 साल से गवर्नमेंट लगी थी। करप्शन हुआ होगा, नो डाउट अबाउट it, मैं उसको डिनाई नहीं करता, मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करता, लेकिन करप्शन अगर हुआ है तो 100 रुपए आए हैं तो 90 लगे हैं, 10 ही खाए गए होंगे। लगाया गया है काम, काम हुआ है, और उस काम के साथ साथ जो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर अब दिख रहा है, ठीक इंफ्रास्ट्रक्चर है। लुक एट the roads, जो रोड्स बनी है इंडिया में, जो काम नितिन गडकरी ने किया, रिमार्केबल। मैं आपको बताता हूँ,
सर रोहित जी, यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मेरे दिमाग में आ रही है। अभी मैंने अब बात की हम लोगों ने प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की, ठीक है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात हो तो अमेरिका की तरफ से जो है ये आया है और वो झूठ हो सकता है। अटैक की बात हो तो पाकिस्तान ने करवाया है, करप्शन की बात हो हर मुल्क में होती है, हर चीज में। अब इंडियंस ठीक है, एक पॉजिटिव साइड हो गई, बहुत पॉजिटिव, चलो 80% भी पॉजिटिव हो गया, 20% भी इंडियंस एडमिट करने को तैयार नहीं है कि वहाँ गलत कुछ हो सकता है, हो रहा है या हुआ होगा या होगा। वो पिछला सारा भी उनका जो है वो बहुत पॉजिटिव हर बंदे के माइंड में। और ऐसा नहीं है कि आपके या किसी और के, मुझे बताएं ये लोगों की सोच ऐसी है या इसको आप फ्रीडम कह रहे हैं या ये फ्रीडम जबरदस्ती लोगों के दिमागों में डाला जा रहा है?
नहीं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, फैक्ट is कि मैंने तो ये डिनाई किया ही नहीं कि करप्शन नहीं है। करप्शन हुआ होगा, बिल्कुल हुआ होगा, no doubt about it. Without corruption कोई कंट्री नहीं चलता है, हमारे कंट्री में भी है, ठीक है।
मैंने अभी बोला कि हाँ, करप्शन की स्टेटमेंट पे रिप्लाई आता है, ये तो हर कंट्री में होती है, सेम स्टेटमेंट।
यस, मैं मान रहा हूँ, मैं उसको लेजिटिमाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक चीज बोल रहा हूँ।
हाँ
देखो, करप्शन को एलिमिनेट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट कितना काम कर रही है, ये सिर्फ मोदी गवर्नमेंट ने काम नहीं किया, इससे पहले से चल रहा था, मोदी गवर्नमेंट ने उसको 10 टाइम स्पीड अप कर दिया। हम लोग मनरेगा चलाते हैं, एक रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी, जिसके पास रोजगार नहीं है वो जाकर के गवर्नमेंट से रोजगार ले सकता है, और डेली के 250 रुपए की कुछ कुछ स्टेट्स में 190 रुपए, कुछ में 250 है, कुछ में 270 है, डेली का पैसा आता है। पहले होता क्या था, वो गांव के चीफ के पास पहुंच जाता था, तो गांव का चीफ वो देता था लोगों को। अब वो 10 लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता था, 50 लिखता था, बाकी का पैसा खा जाता था। इसको खत्म करने के लिए सबके जनधन अकाउंट्स बना दिए गए, सब आदमियों के अकाउंट बना दिए, गरीब से गरीब मजदूर का रिक्शा चलाने वाले का भी अकाउंट बना दिया। हम लोगों ने उतने अकाउंट्स पर मंथ खोले थे जितनी जापान की पॉपुलेशन है, और खोल करके हम लोगों ने सबके सीधे अकाउंट में ट्रांसफर, जो भी है पैसा सीधे अकाउंट में जाएगा, अब इसमें बीच वाला खा ही नहीं सकता ना।
I tell you, toll tax collection, road का जो टैक्स होता है टोल, उसका कलेक्शन, इसमें बहुत हेराफेरी हुआ करती थी। कैसे हुआ करती थी? कितना टैक्स आया है कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट पे दिया जाता था टोल, कंपनीज बताती ही नहीं थी कि कितना टैक्स आया है। अब लग गया फास्ट टैग सिस्टम, आपकी कार जाएगी टैक्स टोल टैक्स के नीचे, ऊपर से वो स्कैन करेगा आपका नंबर और आपके अकाउंट से पैसा अपने आप डिडक्ट, और सीधे गवर्नमेंट के अकाउंट में, किसी के हाथ में पैसा जाता ही नहीं है वो। आप जितना पैसा है सीधे अकाउंट में जाता है, गवर्नमेंट के हाथ में जाता है, गवर्नमेंट नई रोज बनाती है उससे।
रोहित जी,
पहले अगर कलेक्शन 200 करोड़ आ रहा है तो प्राइवेट वाला बताता ही 20 करोड़ था, खा जाते थे बाकी सारा पैसा। अब अकाउंट टू अकाउंट जाता है, उसका सारा खाता है, मेरे अकाउंट से कितना पैसा निकला और उसके अकाउंट गवर्नमेंट के अकाउंट में कितना गया, सब कुछ। Thanks to Nitin Gadkari and to Prime Minister Modi कि ये इंप्लीमेंट हुआ फास्टैग सिस्टम। आज की डेट में आप चाहिए, पहले टोल टैक्स पे इतनी लंबी लाइन हुआ करती थी, वो मैनुअली आपको पर्ची देता था, आपसे पैसे लेता था, फिर पर्ची देता था, फिर पैसे लेता था। आज आपको पर्ची देना, पैसे देने की जरूरत ही नहीं है। कार जाके आप 1 मिनट के लिए रोकिए, 1 मिनट भी नहीं, 5 सेकेंड्स 10 सेकेंड्स में आपको पैसा डिडक्ट हो जाता है। सामने से गेट खोलेगा, आप निकल जाइए। कोई और टोल टैक्स पे जो आदमी बैठा होता है वो सिर्फ इसी चीज के लिए होता है कि पैसा डिटेक्ट हो गया, गो, that's it. उसको कोई कैश नहीं लेना, कोई कैश नहीं देना।
सर ये सारी innovations no doubt with the passage of time India के अंदर आई हैं। बहुत सारी इस तरह की टेक्नोलॉजी की चीजें हमें इनोवेट होती हुई हर गुजरते दिन के साथ दिखाई दे रही होती है। लेकिन अगर बात करूँ, अभी मैंने आपसे जो सवाल किया था करप्शन और इन सारों के रेलिवेंट, एक तरफ इंडिया की ये सारे सिनेरियोज को मान के रख लेते हैं जो आपने सब बोले, 110% सही है। दूसरी जानिब में भी कुछ ही रोज पहले की बात है, अतीक अहमद मर्डर केस सामने हुआ। अतीक अहमद जैसे लोग भी उठा के इतने बरसों से कहाँ रखे हुए थे? पार्टीज के अंदर। मतलब जो लॉ ब्रेकर है उसी को लॉ मेकर बनाया हुआ था। ये भी तो इंडिया की पॉलिसी में था।